नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, मैं हूं मनीष कुशवाहा। दोस्तों हमारे साथ है government certified animal health worker Sudhir sir. दोस्तों अभी हम लोग सुधीर सर के ही जो हॉस्टल है जहां पर ट्रेनिंग सेंटर चलता है वहीं पे हम लोग हैं। रात यहीं ठहरने का प्रोग्राम है। पिछले वीडियो में भी हमने आप लोगों को बताया था। दोस्तों इसी क्रम में हमने सोचा कि रात हो गई है लेकिन सुधीर सर जब साथ में है तो कुछ ज्ञान की बातें हो जाए। दोस्तों इसी संबंध में हम एक मुख्य टॉपिक किसान भाई का लेके आए हैं कि जैसे bakri palan तो लोग कर लेते हैं लेकिन bakri ko cross कब करवाना चाहिए, जैसे पाठी कितना उम्र का हो तो क्रॉस करवाए, क्योंकि बकरी तो हमेशा हीट में आती है और बकरा उस पर टूट पड़ते हैं, लेकिन अगर गलत समय पर अगर मतलब क्रॉस हो जाती है तो काफ़ी समस्या आता है, कुपोषण का भी शिकार होती है, बहुत सारी बकरियां मर भी जाती है। तो इस पर विशेष बातचीत करेंगे सर से। नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार मनीष जी। सबसे पहले तो आपको धन्यवाद, कितना रात में पेशेंस रखते हुए आप वीडियो बना रहे हैं।
जी जी।
ये आपका मेहनत का, पहले जो मेहनत की है उसी का ये कहा, क्या कहा जाए, रिजल्ट है कि आप पेशेंस रख रहे हैं।
जी।
और जैसा कि हमने सुन रखा है कि आप एक वेजिटेबल का, माने सब्जी का बहुत बड़े फार्मर भी हैं।
जी जी बिल्कुल।
कुछ वीडियो भी हम देखे हैं।
जी जी पैंतीस एकड़ में पूरा फार्म फार्मिंग है।
<laughs> आप और आपके यहाँ का हम परवल भी खाए थे, इनके खेत का उपज का।
जी। जी।
और आज बी एस सी एग्रीकल्चर से किए हुए हैं, तो इसीलिए आपका हमको लगता है जैसा कि किसान के प्रति आप इतना रुझान रखते हैं कि कुछ नॉलेज वाला बात किया जाए।
जी जी। जी जी बिल्कुल, खुद हम किसान हैं, इस कारण से थोड़ा है।
हाँ, तो चलिए आज इस टॉपिक पर हम विस्तार से बताने जा रहे हैं कि किस उम्र पर और किस टाइम पर क्रॉस कराना उचित रहता है।
जी। जी। जी।
यदि आप टाइमिंग का ख्याल नहीं रखिएगा तो क्या नुकसान होगा, ये भी चर्चा होगा।
जी। जी। जी।
तो सबसे पहला चीज़ तो डिपेंड करता है कि आप किस ब्रीड का पालन कर रहे हैं,
जी।
क्योंकि हर एक ब्रीड का क्रॉस कराने का एज अलग-अलग है।
अच्छा अच्छा, मतलब ब्रीड पर भी निर्भर करता है, जैसे ब्लैक बंगाल हो गया सिर्फ।
हाँ, जैसे ब्लैक बंगाल का एज अलग है, बर्बरी का एज अलग है, सिरोही का एज अलग है, जमुना पारी और बीटल का एज अलग है।
जी। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो डिपेंड इस पर करता है।
जी।
अब तो इस, इससे एग्जाम्पल के लिए हम बोलने जा रहे हैं, हम ब्लैक बंगाल बकरी का बात बोलने जा रहे हैं, फिर उसे फिर हर एक ब्रीड बता देंगे। हीट में आना और क्रॉस कराने का सही उम्र दोनों में अंतर है।
जी। जी। अच्छा अच्छा।
हाँ, जैसे कि ब्लैक बंगाल की बकरी पाँच महीना छः महीना की उम्र से वो हीट में आने आना शुरू हो जाती है, लेकिन उसको क्रॉस नहीं कराना है।
जी। हीट में आना शुरू हो जी। अच्छा अच्छा।
उसको क्रॉस कराने का सही उम्र है लगभग दस महीना ग्यारह महीना का हो जाए तब कराना चाहिए। उसी तरह जैसे ब्लैक बंगाल में बताया दस से ग्यारह महीना पर क्रॉस कराना चाहिए, उसी तरह बर्बरी का है, वो भी हीट में आना बहुत पहले से ही शुरू हो जाती है, लेकिन उसका सही उम्र क्रॉस कराने का है बारह महीना तेरह महीने का एवरेज, आगे पीछे भी थोड़ा हो सकता है।
जी। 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 अच्छा। जी।
सिरोही का एज एवरेज पंद्रह से सोलह महीना, जमुना पारी बिटल का सही एज बाईस से चौबीस महीना।
जी। अच्छा अच्छा। जमुना पारी बाईस से चौबीस महीने।
हाँ, बिटल का भी वही है लगभग, आगे पीछे थोड़ा बहुत तो अलग चीज़ है।
अच्छा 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 अच्छा। अच्छा अच्छा। हाँ थोड़ा थोड़ा बहुत में। जी जी।
इस उम्र पर कराना चाहिए।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो प्रश्न उठता है क्यों कराना चाहिए, यदि पहले हम क्रॉस कराएंगे तो क्या दिक्कत होगा।
जी। जी।
प्रश्न आया ना?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो दिक्कत वही होगा जो कम उम्र की लड़की जब माँ बनती है, जो कुछ लोग पुराने लोग देखे होंगे, वही दिक्कत होगा, क्योंकि बकरी हार्मोनल रूप से पूर्ण से मैच्योर नहीं हुई रहती है।
जी। अच्छा, अच्छा।
तो यदि किसी लड़की का शादी कर दिया जाए तेरह वर्ष की उम्र में, चौदह वर्ष की उम्र में वो माँ बन जाए, तो पहले के लोग देखे होंगे, आज भी गाँव समाज में कुछ लोग सब पुराने लोग होंगे, उनसे पूछिएगा, जब वो माँ बनती थी तो शादी से पहले जैसे हष्ट पुष्ट रहती थी, जैसे ही वो माँ बनती थी उसके बाद एकदम पतला हो जाती थी, ये सिकुड़ जाता था, ऐसा लगता था हड्डी हड्डी नजर आने लगा।
जी। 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 अच्छा।
और वो अब महिला जो हो गई है, भर जिंदगी कभी मोटा नहीं हो पाती थी।
अच्छा, वो जीवन भर रह जाएगा।
हाँ, शरीर खराब हो गया।
जी। जी।
इतना ही नहीं, जब वो खुद हार्मोनल रूप से पूरी तरह से मैच्योर नहीं है तो बच्चा भी अच्छा नहीं आएगा।
जी। अच्छा, अच्छा।
यही कारण है कि हमारे जो साइंटिस्ट हैं, शादी का उम्र लड़कियों को एक फिक्स कर दिया है कि उससे पहले नहीं करना चाहिए।
जी। जी। जी।
ठीक इसी तरह बकरी में है, यदि पूरी तरह से हार्मोनल रूप से मैच्योर नहीं हुई है, आप पहले आप क्रॉस करा दे रहे हैं, तो उसका जो बच्चा आएगा छोटा आएगा, बौना आएगा, रोग से लड़ने की क्षमता उसमें कमज़ोर रहेगा, बार बार बीमार पड़ेगा, उसका शारीरिक विकास अच्छा नहीं होगा।
अच्छा, अच्छा। जी। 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 अच्छा, अच्छा।
तो आप जब बिजनेस कर रहे हैं उसका, तो बीमार रहेगा, बौना रहेगा, या उसका शरीर का विकास अच्छा नहीं होगा, तो आपको फायदा नहीं होगा, नहीं ना होगा।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
और हमारे गांव देहात के लोग जो जागरूक नहीं हैं, गांव चाहे महिला को भी बोल सकते हैं, जैसे छः महीना का पाठी ब्लैक बंगाल वाले हिट में आएगी, तुरंत लोग क्रॉस करा देते हैं और महिला लोग खूब खुश होती है और पड़ोस में जाकर सुना, पड़ोस में जाकर सुनाती है, ये जाना हा तो का हमार पठिया पाल खा के लो, मैंने एक चर्चा का बात बन जाता है।
जी। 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 अच्छा। <chuckles> चर्चा का बात बन जाता है कि 6 महीने में पाल खा आपको जी।
हाँ, और खुश होकर सुनाती है। तो कृपया इस टाइप के यदि कमर्शियल फार्मिंग करना है तो ऐसा गलती न कीजिए।
अच्छा, अच्छा।
हाँ, जब तक मैच्योरिटी का एज उसका नहीं आ जाए लगभग में, तब तक आप क्रॉस हाँ क्रॉस नहीं कराइए।
जी। जी। उसको ब्रीडर से अलग ही रखिए उसका मतलब पूरा पूरा व्यवस्था उसका जी।
यही होगा कि हीट में आएगी, खूब चिल्लाएगी, चिल्लाने दीजिए।
जी। जी। जी।
कुछ गांव में महिलाओं में एक भ्रांति है, अंधविश्वास है कि क्रॉस नहीं कराने पर वो पाठी भविष्य में बांझ बन जाएगी।
जी। अच्छा, अच्छा।
हाँ, ये अंधविश्वास है, ऐसा कुछ नहीं है।
ऐसा कुछ है नहीं।
यदि ऐसा रहता ना तो इंसान भी हो जाता ना जी।
जी हाँ, क लंबे समय तक अगर नहीं माँ बनती तो फिर हो जाता।
है? <laughs> तो ऐसा अंधविश्वास कृपया न पालें, उससे बाहर निकलें, अंधविश्वास से साइंस के युग में आ जाएं।
जी।
तो पहला चीज़ तो ये हो गया, क्रॉस कब कराना है, जब तक उसका मैच्योरिटी का एज ना आ जाए तब तक नहीं कराना है।
जी। जी।
ये तो समस्या हम बता दिए।
जी।
अब आइए, मैच्योरिटी का एज जब प्राप्त कर ली है बकरी, तब कब कराएं।
जी। अच्छा।
अरे बकरी जब हीट में आती है तो लगभग 36 से 40 घंटा तक वो बकरी हीट में रहती है।
जी। जी।
कितना देरी तक?
36 से 40 40 घंटा।
36 से 40 घंटा तक। हमारे जो किसान बंधु जो जागरूक नहीं हैं, चाहे गांव वाले हम लोग क्या करते हैं, बकरी को लेते हैं, बकरा के पास सीधे जाके छोड़ देते हैं कि चलाओ धक्का धक गाड़ी चलाते रहो।
जी। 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 जी।
समझ गए आप?
जी।
किसान खूब खुश है, गाड़ी चलाते रहो, खूब गाना गाते हैं, खुश।
जी।
वैसा भी काम न करें यदि कमर्शियल फार्मिंग कर रहे हैं तब, क्योंकि बकरी को सही टाइम पर गर्भित किया जाए तो एक बार कहीं मैटिंग यानी क्रॉस सही होता है।
अच्छा, अच्छा। जी। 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 ओह! अच्छा, अच्छा।
हाँ, यदि आप लगातार उससे सर्विस ले रहे हैं, उसका सीमेंट तो बर्बाद जा रहा है, हो रहा है ना?
जी। हाँ, वो तो पहले से सीमेन बर्बाद हो रहा है और जिस वक़्त अ, फर्टिलाइज़ेशन होगा उस वक़्त का जी।
हाँ हाँ, सीमेंट बाकी सीमेंट बर्बाद हो रहा है, बकरे का हेल्थ पर भी असर आएगा, क्योंकि आप कमर्शियल फार्मिंग करने जा रहे हैं तो बकरी तीस भी हो सकता है, चालीस भी हो सकता है, पचास भी हो सकता है।
जी। जी।
तो जब उससे ज़्यादा सर्विस लीजिएगा तो हेल्थ भी ख़राब होगा और उसका सीमेंट का क्वालिटी भी ख़राब होने लगेगा, फिर बच्चा अच्छा नहीं आएगा।
जी। जी।
यदि और ज़्यादा क्वालिटी ख़राब हो जाएगा तो वो क्रॉस तो करेगा लेकिन बच्चा भी नहीं ठहरेगा, समझ गए?
जी। हाँ, बिल्कुल। जी।
तो इसलिए सही टाइम का चयन जरूरी होता है।
अच्छा, अच्छा।
दूसरा फिर असर क्या आएगा, बकरी आपकी बहुत ज़्यादा है, ऐसे ज़्यादा सर्विस ले रहे हैं, सपोज कीजिए एक दिन में आठ बकरी दस बकरी हिट में आ गई, ये क्रॉस तो सबको करेगा, लेकिन हो सकता है कि उसी में तीन गो में बच्चा न ठहरे, चार गो में बच्चा न ठहरे, तो जब बच्चा न ठहरे तो बकरी खाली रह गई, फिर बाद में हिट में आएगी तो हो सकता है फिर उस दिन फिर तीन चार बकरी खाली रह जाए, तो इस तरह से आपकी सारी बकरी गर्भित नहीं हो पाएगी, फिर यहाँ नुकसान हुआ कि नहीं हुआ?
जी। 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 जी, लेकिन सारा जी। जी, जी। जी। अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा। अच्छा सर ब्रीडर का अगर अच बहुत सारे लोग बोलते हैं कि उसका अच अच्छे तरीके से हम ख़्याल रखते हैं, जब देखते हैं कि ज़्यादा बकरी अ, मतलब हीट में आ गई, तो अंडा-उंडा देसी अंडा-उंडा ब्रीडर को पिलाते हैं, तो इससे कुछ सीमन पर प्रभाव पड़ेगा?
पड़ता है, उस पर टॉपिक आएंगे बाद में, सही बात है।
जी। जी।
तो यहाँ तक हम चल रहे हैं, इस समय पर चल रहे हैं, तो उसे सर्विस सही टाइम पर लिया जाए और एक बार ही क्रॉस करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
जी, जी, ठीक। जी। जी।
एक बात तो बात में बता दें, बकरे में एक बार में सीमेन एवरेज पाँच से छः एम एल निकलता है।
जी। जी। जी, ठीक।
एवरेज हम बता रहे हैं, कम बेसी भी होता है, लेकिन हम एवरेज बता रहे हैं पाँच छः एम एल होता है।
जी। जी।
पॉइंट टू फाइव एम एल ही गर्भित करने के लिए बकरी को काफ़ी होता है, तो अनावश्यक इस पर लोड क्यों डाला जाए?
जी। जी, बिल्कुल।
तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए बकरी का सही टाइमिंग होता है, जब बकरी हीट में आए तो दस घंटा के बाद क्रॉस कराइए और तीस घंटा से पहले क्रॉस कराइए।
जी। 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 अच्छा, अच्छा।
बकरी छत्तीस से चालीस घंटा तक हीट में रहती है।
जी।
ध्यान क्या देना है, पहला दस दसवां घंटा से बाद और अंतिम तीसवां घंटा से पहले वाला टाइम में आप क्रॉस करा दीजिए, बकरी आराम से गर्भित हो जाएगी, बकरे पर भी असर खराब असर नहीं पड़ेगा।
जी। जी। जी, जी। जी। नहीं पड़े नहीं पड़ेगा।
तो अब यहाँ फिर प्रश्न उठा कि भाई बोलना तो भचर भचर आसान होता है, करना प्रैक्टिकली रूप में कठिन होता है।
जी। जी।
यहाँ समस्या क्या आएगा व्यूअर लोगों के मन में या आपके मन में भी आ रहा होगा अंदर से, कि भाई हम कैसे पकड़ें कि बकरी जब हीट में आई है तो तीसवां घंटा चल रहा है कि बाईसवां घंटा चल रहा है कि अठारहवां घंटा चल रहा है।
जी। जी। जी, जी। जी।
बकरी तो बोलेगी नहीं, ए मालिक आओ अठारहवां घंटा हो रहा है क्रॉस करो, बोलेगी?
जी, बिल्कुल।
या कोई सेंसर भी नहीं लगा हुआ है।
जी।
पानी की टंकी तो भरता है तो बोलता है कि पानी की टंकी भर गया है बंद कीजिए, बोलता है कि नहीं बोलता है?
ऊपर बंद कीजिए। जी।
बकरी में कहाँ से बोलेगा?
जी।
यहाँ पर क्या करना चाहिए अपना देहाती फार्मूला, देहाती मेथड, कि सपोज कीजिए आप सुबह रात में सोए हुए हैं, सुबह सुबह अपना फार्म पर गए, बकरी देखे कि हिट में आई हुई है, या आपको मालूम चला कि बकरी हिट में आई हुई है,
जी। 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 जी, ठीक।
आराम से उसको एक बार क्रॉस करने दीजिए बकरा को, ठीक।
अच्छा, अच्छा। जी।
आपको तो टाइमिंग पता है नहीं किस टाइम पर क्रॉस हुआ, बिल्कुल नहीं है।
जी। हाँ, पता जी, नहीं।
फिर आप क्या कीजिए, बकरा को वहाँ से हटा दीजिए।
जी।
हालांकि हटाइए तो मारबो करेगा, इसलिए हम लोग बकर जब ट्रेनिंग देते हैं बकरी का, उसमें घर कैसा बनाए, कैसे मैनेजमेंट का, उसमें डिटेल में सिखाया जाता है।
जी। जी, जी, बिल्कुल।
लेकिन यहाँ संक्षेप में बता रहे हैं क्योंकि नहीं तो फिर वो अलग वो टॉपिक हो जाएगा।
जी। अ, कोई भाई अगर ट्रेनिंग लेना चाहते हो तो स्क्रीन पे नंबर दिया जा रहा है, अगर विशेष जानकारी के लिए यहाँ आप संपर्क भी कर सकते हैं।
हाँ देखिए, हम जागरूकता अभियान दो तरीका से चलाते हैं।
जी।
एक यूट्यूब के माध्यम से लोगों को निःशुल्क जागरूकता अभियान, और दूसरा तरीका है मेरा पेड कोर्सेज भी चलता है।
जी। जी। अच्छा, अच्छा।
तो बहुत सारे लोग जो पेड कोर्सेज करना चाहते हैं तो नंबर दिया रहता है, संपर्क करते हैं, पेड करते हैं तो उसका भी सर्विस मिलता है।
जी। जी।
तो जैसी इनकी इच्छा, ठीक है, क्योंकि हम क्योंकि शिक्षा तो सबको मिलना चाहिए ना।
जी, जी। जी, जी।
जो कम पढ़े लिखे हैं, जो गांव में है, छोटा पूंजी वाले, उनको भी यूट्यूब से जागरूक किया जाए।
जी, जी, बिल्कुल।
बहुत सारे हमारे व्यूअर ऐसे हैं जो कि मेरा वीडियो देख देख के सफलतापूर्वक bakri palan कर रहे हैं।
जी। जी, जी, बहुत सारे ऐसे मिलते हैं।
हाँ ऐसे हैं।
जी।
तो आइए फिर यहाँ टॉपिक पर आते हैं। जब क्रॉस हम सुबह सुबह कराए तो वहाँ टाइमिंग हमको पता है नहीं, तो वहाँ पर फिर क्या करते हैं, बारह घंटा के लगभग गैपिंग करके फिर दोबारा क्रॉस करा देते हैं।
जी। जी। अच्छा, अच्छा।
इससे क्या होगा, सपोज किया जाए, मान लिया जाए कि पहला क्रॉसिंग जो हुआ था, मान लीजिए कि छठा घंटा हो गया था, फिर बारह घंटा के बाद फिर दोबारा क्रॉस करा दिए, तो छठा घंटा ये बारह घंटा बाद अठारहवां घंटा में आ गए कि नहीं आ गए, यानी कि अठारहवां घंटा कहाँ आया, दस घंटा के बाद तीस घंटा से पहले आ गया कि नहीं आ गया,
जी। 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 अठारह 18वें घंटा। जी, जी। जी, जी।
आया ना।
जी।
तो इस तरह से जब इस मेथड को अपनाया जाएगा तो हमेशा क्रॉसिंग एक न एक या तो पहले वाला या बाद वाला दस घंटा और तीस घंटा के बीच वाला आ जाएगा।
जी। कोई भी सफल हो जाएगा। जी, जी।
तो बकरी के हेल्थ पर भी खराब असर नहीं पड़ेगा, बकरी भी जल्दी गर्भित हो जाएगी।
जी। जी।
तो इस तरह से कराइएगा तो आपको ज़्यादा मुनाफा मिलेगा।
जी।
हालांकि जो छोटा लेवल पर बकरी फार्म करेंगे उनके लिए हो सकता है कि ले बकवास लगेगा, लेकिन जो कमर्शियल स्तर पर बड़ा स्तर पर करना चाहेंगे उनके लिए वीडियो हम समझते हैं काफ़ी उपयोगी होगा।
जी, जी। जी। तो सर कमर्शियल स्तर पर जैसा कि हम बातचीत कर रहे हैं, तो कमर्शियल स्तर पे बहुत सारे लोग क्रॉस ब्रीडिंग का तैयार करते हैं। तो पहली बार में जैसे आप बताएँ कि 10 महीने पर करवाना है या 11 महीने पर
ब्रीड की बात कर रहे हैं, ब्लैक बंगाल के लिए बोले हैं, हाँ अलग अलग ब्रीड।
ब्लैक बंगाल के, तो उनको पहली बार में क्रॉस ब्रीड करवा सकते हैं या फिर नहीं?
हाँ
क्रॉस मतलब दूसरे ब्रीड से?
नहीं, देखिए दूसरा ब्रीड से बकरी किस आपकी हाइट की है और उससे बहुत बड़ा फ्रेम वाला बकरा दूसरा ब्रीड से करा दीजिएगा तो यहाँ समस्या आ जाएगा।
जी। जी। अच्छा, अच्छा।
हो सकता है पेट में बच्चा मरने का भी चांस रहेगा, गर्भाशय छोटा रहेगा, बच्चा बड़ा हो जाएगा।
जी।
लेकिन यदि किसी तरह सर्वाइव कर भी गई और बच्चा बाहर आए, बाप का भी अंश आएगा, साइज बढ़ल रहेगा, और इसके पास दूध रहेगा तो उसको अपना बच्चा के लिए, लेकिन बच्चा तो आ गया है बड़ा, तो हो सकता है दूध की कमी आ जाए।
जी। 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 बड़ा दूस अच्छा, अच्छा, तो बच्चा पर इफ़ेक्ट पड़ सकता है।
तो यहाँ पर पड़ सकता है, पड़ता है।
अच्छा, अच्छा।
कितना फार्म इसके कारण बर्बाद हो गया ये छोटा सा नॉलेज के अभाव की वजह से।
अच्छा, अच्छा। मतलब पहली बार में क्रॉस ब्रीड नहीं करवाना है तैयार।
न करवाएं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि पहला बार वो भी समस्या आता है, दूसरा समस्या के पूर्ण क्षमता के अनुसार दूध भी नहीं आया हुआ रहता है, इस सब के कारण समस्या आता है।
जी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। जी।
और आप ब्रीडर का खाना पूछे थे, तो ऐसे भी जब ब्रीडिंग उस पर लोड ज़्यादा रहे तो पौष्टिक आहार नहीं दीजिएगा तो उसमें क्षमता नहीं रहेगा।
जी, जी। जी।
जब क्षमता नहीं रहेगा तो बेचारा वो फानेगा कहाँ से, कहाँ से क्रॉस करेगा।
जी, जी।
इसलिए उसको एक्स्ट्रा डाइट देना भी चाहिए।
अच्छा, अच्छा।
हाँ, क्योंकि देखिए आपके फार्म का मेन इनकम ब्रीडर पर ही डिपेंड करता है। एक यदि ब्रीडर खराब हो गया तो पूरा रिजल्ट खराब हो जाएगा फार्म का।
जी। जी, बिल्कुल।
लेकिन एक आध को बकरी भी खराब रही और बकरा अच्छा है तो ये रिजल्ट एवरेज सुधार देगा।
जी। अच्छा, बहुत लोग जैसे गाँव में वो घूमने वाला ब्रीडर होता है, उसे क्रॉस कराते हैं, वो सही है या गलत?
<laughs> देखिए वो तो वही वाला हो गया कि हम बेस्या के यहाँ जाएं कि ना, उससे क्या होगा,
जी। अच्छा, अच्छा। जी। बीमारी आए बीमारी भी आ सकता है हमारे फार्म में।
एक बीमारी दूसरा के यहाँ फैलते रहता है कि नहीं फैलता है ना, सही बात बात बोलिए।
जी, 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 जी। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है।
तो उसी तरह जो घूमने वाला जो ब्रीडर है, यदि किसी एक बकरी में मान लीजिए कि बीमारी आया हुआ है, वो उसको क्रॉस किया और गुप्तांग वाला बीमारी है, इसके लिंग में भी लग गया, ये अब दूसरे को करेगा, उसमें
जी। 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 बिल्कुल। पूरे फार्म में फ बर्बाद हो जा सकता है।
हुआ कि नहीं हुआ,
जी, मतलब थोड़ा-सा बचाने के चक्कर में पूरा
इसलिए बचना चाहिए। जैसे एक बीमारी है ब्रुसेला नाम का बीमारी है, यदि एक बकरी में वो ब्रुसेला लगा हुआ है और जो बकरा उसको क्रॉस करेगा
जी। जी। जी।
और इसके लिंग में भी लग गया उसका इन्फेक्शन, अब जिसको क्रॉस करेगा उस बकरी में भी करेगा, जितना को भी क्रॉस करेगा इन्फेक्शन फैलते जाएगा।
जी। जी। जी।
और ब्रुसेला एक ऐसी बीमारी है इन्फेक्शन का
ओह! जी। जी।
कि जिसमें लगा हुआ है बच्चा
जी। जी।
एबॉर्शन काफ़ी होगा, जैसे ही तीन महीना, साढ़े तीन महीना, चार महीना का गर्भ गर्भकाल समीप आएगा, बच्चा फेंक देगा।
जी। अच्छा, अच्छा, अच्छा।
हाँ, तो ये और बीमारी ऐसा है ना, ब्रुसेला इंसान में भी हो जाएगा छुआछूत से। हाँ, तो उससे बचा जाए।
अच्छा, अच्छा। मतलब एक छोटा-सा गलती से पूरा बर्बाद हो जाए।
हाँ, तो जैसे यहाँ सलाह दिया जाता है कि भैया वो कोठा पर न जाना, लाल कोठा जिसको बोलते हैं, लाल घाघरा नहीं, उसी वो है।
जी, जी।
जब आप कमर्शियल फार्मिंग करना चाहते हैं तो हाँ,
अच्छा, अच्छा। बिल्कुल, लंबा सोच अगर रखते हैं तो। जी। अ, बहुत सारे लोग जैसे बोलते हैं चराई पर गया था, उधरे क्रॉस हो गया अभी जी, लेकिन आप तरी नहीं करवाएँ।
तो हम्म, हो गया तो अलग बात है, लेकिन आप कमर्शियल करने जा रहे हैं, पूंजी अच्छा लगाने जा रहे हैं, जो चराई पर भेजता है, ब्रुसेला का एक और पहचान बता दे रहे हैं कैसे।
जी। चराई पर छोड़िए सर, एक ऐसा फार्मर से हम मिले जी।
अच्छा, थोड़ा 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 सा यदि ब्रुसेला का आपके फार्म में बीमारी आ गया है, इन्फेक्शन, तो चूँकि इन्फेक्शन समय फैल जाएगा तो सारी बकरियों में गर्भ गर्भपात होगा।
जी, जी। जी।
जब देखिए लगभग बीस बकरी है, अब पंद्रह बकरी में गर्भपात हो रहा है, तुरंत कान खड़ा कीजिए कि लगता है कि ब्रुसेला फैल चुका है, और निकटतम डॉक्टर संपर्क करना कभी नहीं भूलिए।
अच्छा, अच्छा। जी। जी। अच्छा, अच्छा। जी।
जान लीजिए इसका।
वैसे सिचुएशन में खुद से कं
हाँ, अब बीस को में कोई एक दो के हो रहा है, यानी कि वो ब्रुसेला नहीं होगा, दूसरा कारण होगा, क्योंकि ब्रुसेला का इन्फेक्शन आएगा, जैसे बकरा एक गो है, अब बकरी बीस गो है, तो इसमें इन्फेक्शन आ गया तो ये तो सबको क्रॉस कर सब में ना हो जाएगा।
जी। जी, जी। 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 जी, जी।
तो इस तरह का लक्षण आए तो
इसका कोई इलाज है या फिर रोकथाम नहीं?
ब्रुसेला का इलाज इसका डॉक्टर से ही संपर्क कीजिए। अपने से हर एक चीज़ घरेलू स्तर फलाना स्तर ना होता है, हम भी डॉक्टर ना है, एनिमल हेल्थ वर्कर हैं, समझ गए,
जी, जी। जी। अगर अगर ये समस्या आ रहा है तो मतलब स्पेशलिस्ट से समझिए।
मिलिए।
जी।
नहीं तो गांव में लोग क्या करते हैं, सोचते हैं कि साला जितना के बकरी ना उतना के, जितना कहावत है ना, जितना बोबना उतना झुनझुन ना, अरे कटिंग के लिए बना है, कटिंग में बेचो, दूसरा बकरी खरीद लो।
जी। जी।
हम तो हमेशा सलाह देते हैं कि मालूम चला कि तीन हज़ार का बकरी है, हज़ार रुपये इलाज में खर्चा हो रहा है, तो बकरी तो भाई कटिंग के लिए बनबे की है।
जी। जी। जी, उसको बेच के दूसरा खरीदिए।
<laughs> देखिए हम करते हैं, बाकी लोगों का क्या विचार है, जो फायदा लगे वो करें, डिसीजन लेना तो उनका काम है, है ना।
जी, जी। जी अ, बिल्कुल, बिल्कुल, लेकिन कमर्शियल अगर जो करना चाहते हैं उनको तो अपना समझदारी होना चाहिए।
देखिए कमर्शियल कर रहे हैं तो वहाँ माया मोह नहीं लगाना होता है।
जी।
कौन सा बकरी को हमको निकालना है, किस बकरी को रखना है, ये डिसीजन भी लेना पड़ता है।
जी।
हाँ, जहाँ माया मोह आप लगाए तब तो फिर आप कमर्शियल नहीं कर रहे हैं।
जी। अच्छा, अच्छा, अच्छा।
हाँ, तो इस तरह से फार्मिंग कीजिएगा तो उम्मीद करते हैं कि आपका मुनाफा काफ़ी अच्छा होगा, और ये भी उम्मीद करते हैं कि अच्छा लग रहा है दूसरा फार्मर के पास ज़रूर आप इसको शेयर कीजिएगा।
जी, जी।